nagpur शहर के नंदनवन क्षेत्र से सुबह तड़के एक कार को चुराने वाले आरोपी की तलाश में जुटी पुलिस ने मामले में लिप्त दो अन्य आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है, जिनकी चोरी की वारदात में बराबर की भागीदारी है। गिरफ्तार दोनों ही आरोपियों ने चोरी की अन्य वारदातों का भी खुलासा किया है, पर अब तक इन सभी मामलों में मुख्य आरोपी फरार है, जो कि लाखों रुपयों की चोरी जैसी वारदातों को भी अंजाम दे चुका है।
जानकारी के मुताबिक नंदनवन थाना क्षेत्र से चार पहिया अर्टिगा वाहन MH 49 U 7768 तड़के सुबह 5 बजे के करीब घर के सामने से ही चोरी हो गई थी। चोरी की वारदात CCTV कैमरे में भी कैद हो गई थी, जिसके चलते शिकायत के आधार पर नंदनवन पुलिस मामले की जांच कर रही थी। तभी क्राइम ब्रांच यूनिट 1 की टीम को गुप्त सूचना मिली कि वाहन को चुराने वाले आरोपी राजनांदगांव में छिपे हुए हैं, जिसके बाद टीम राजनांदगांव पहुंची, जहां इस मामले में लिप्त मुख्य एवं कुख्यात आरोपी महेश महिलांग एवं दीपक बघेल तो नहीं मिले, पर पुलिस को इनके गांव से जानकारी मिली कि इनके साथी विजय उर्फ कालिया निंबलकर कलमना निवासी एवं उसका जमाई पुनीत संतोष निंबलकर कापसी निवासी nagpur में ही रह रहे हैं। जिसके बाद क्राइम ब्रांच यूनिट 1 की टीम nagpur पहुंची और इन दोनों ही आरोपियों को गिरफ्तार किया। पूछताछ में आरोपियों ने बताया कि 7 जून को महेश और दीपक के साथ मिलकर नंदनवन से चुराई गई कार को इन्होंने राजनांदगांव जाने के लिए इस्तेमाल किया, पर बीच रास्ते में ही मनसर रोड पर वाहन का टायर फट गया, जिसके चलते चारों ने वाहन को रास्ते में ही लावारिस अवस्था में छोड़ दिया और अपने स्थान तक पहुंचने के लिए आरोपी ने मौदा और पारशिवनी से एक एक दुपहिया वाहन चुराए और इनके जरिए nagpur पहुंचे, जिनमें से एक वाहन को उन्होंने पाड़ी तो वहीं दूसरे वाहन को कलमना के चिकली परिसर में छोड़ दिया। पुलिस ने आरोपियों द्वारा बताए गए स्थानों से दोनों बाइक समेत नंदनवन से चुराई गई कार को भी जब्त कर लिया है और मामले के मुख्य एवं कुख्यात आरोपी महेश महिलांग एवं दीपक बघेल की तलाश पुलिस कर रही है। आपको बता दें कि कुछ दिनों पहले ही शहर के मानकापुर क्षेत्र से 7 लाख की बड़ी चोरी को अंजाम देने के मामले में भी आरोपी महेश फरार है, जिसमें आरोपी महेश के पिता और उसकी प्रेमिका को पुलिस ने गिरफ्तार किया है, पर अब तक महेश का पता नहीं चल पाया है। महेश पर कई आपराधिक मामले भी दर्ज होने के बावजूद वो शहर में खुलेआम चोरियों को अंजाम दे रहा है, जिसके चलते अब पुलिस पर उसे जल्द से जल्द पकड़ने का दबाव है। फिलहाल नंदनवन पुलिस मामले की आगे की जांच कर रही है।
नंदनवन अपराध क्रमांक 254/23 यामध्ये एक अर्टिगा वाहन चोरी गेलेलं होतं आणि सदरील वाहन रेकॉर्डवरील आरोपी नरेश महिलांगे याने दीपक बघेल याच्यासोबत ते चोरी केल्याची आम्हाला गोपनीय माहिती होती. त्या आधारे आम्ही त्यात अधिक तपास करून तांत्रिक माहिती घेऊन आमची एक टीम रवाना केली होती राजनांदगाव येथे. तेथे टीम जाऊन त्यांचा शोध घेत असताना केलेल्या तपासादरम्यान नरेश महिलांगे आणि दीपक बघेल यांच्यासोबत अधिक दोन माणसं नामे विजय निर्मलकर आणि पुनीत निर्मलकर हे सुद्धा वाहन चोरीमध्ये सहभागी होते आणि असं निष्पन्न झाल्याने आणि ते सध्या nagpur येथे असल्याची माहिती मिळाल्याने टीम वापस nagpur येथे आली आणि विजय निर्मलकर आणि पुनीत निर्मलकर या दोघांचा शोध घेतला असता ते दोघं मिळून आले आणि त्यांच्याकडे विचारपूस केली असता त्यांनी नरेश महिलांगे आणि दीपक बघेल यांच्यासोबत अर्टिगा वाहन चोरी केल्याची, तसेच त्यासोबत अधिक मौदा येथील एक टू व्हीलर आणि पारशिवनी येथील एक टू व्हीलर चोरी केल्याची अशी एकूण 3 वाहने चोरी केल्याची माहिती दिली. त्यावरून सदरील नंदनवन गुन्ह्यातील चोरी गेलेले अर्टिगा वाहन हे मनसर रोडवर त्यांनी टायर फुटल्याने सोडून दिले होते, त्या ठिकाणाहून जप्त करण्यात आले. तसेच ज्या मोटरसायकली होत्या त्या nagpur येथे ज्यांनी लपवून ठेवल्या होत्या तिथून त्या हस्तगत करण्यात आलेला आहे आणि त्यांनी गुन्ह्यात वापरलेले मोबाईल आरोपी विजय निर्मलकर आणि पुनीत निर्मलकर यांच्याकडून हस्तगत करण्यात आलेले आहेत. असा एकूण 10,60,000चा मुद्देमाल रिकवर करण्यात आलेला आहे. नरेश महिलांगे आणि दीपक बघेल हे रेकॉर्डवरचे चोर आहेत आणि त्यांच्यावर चोरीचे अनेक गुन्हे दाखल आहेत. त्यांचा आम्ही शोध घेत आहोत आणि त्यांचा शोध अजूनही चालू आहे.
INBCN news के लिए अखिलेश भारद्वाज के साथ अक्सा अंसारी की रिपोर्ट।